हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ असलाम अलेकुम तिंग टैंग में आपको खुशाम देट कहते हुए मैं हूं सेयर दाइश अनास प्रोड़ाम में मुझे साथ हासल है जनाब भारुन रशी साब का सल्मान गनीश साब भी साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर हसन स्करी और आयाज अमीर में प्रोड़ाम का हिस्सा है बात करने जा रहे हम इसलाम बात की सुरत हाल की जो बदस्तूर अब तक किसी नतीज़त पर नहीं पहुंच सकी लेकिन मुजाकरात की कोशिश की जारी आपरेशन का फैसला फिलहाल मौखर कर दिया गया मुजाकरात किये जा रहे हैं राजा जफरुलहक की रहाशका पर जिसमें सालसी का किरदार गोलड़ा शरीफ पी गोलड़ा शरीफ अदा कर रहे हैं सालिस हैं इसमें और उमीद की जा रही है कि मामला खुश असलूबी से हल कर लिया जाएगा लेकिन सवाल जो हम पूछने जा रहे है जार है इसमें क्या कन्फिजन पैदा हुई कि अब तक धरना खत्म नहीं हो सका इसी बारे में हम रहनमाई लेंगे हारून साब आप से शौक अपनी जगा ठीक है क्या यह तो ऐसे ही है मैं किसी से कहूं बैं मुझे पानी का गलास दो कहें मैंने फुलाँ से कह दिया है वह भाई एकोमत वार करने का क्या मतलब था देखे कल मैंने आपको मिसाल दी थी उसी को दोहराता हूँ वह मुस्ट एप्रोप्रियेट एग्जे किसी को हुमिलेट ना करें जियाती ना करें मगर सवापल से आगे नहीं आ सकते है ठीक है नहीं आया वो और उन्हें ने मतलब यह जायर है वोटों को मौला शाहम दुरानी दुनिया से जा चुके थे तो एक पार्टी बनाना चाहते थे सियासित में मुहिम जो हमेशे होती ह उसका मुकाबला आप कैसे करते हैं कानून से? महज़ब मुल्कों में भी हो जाए है तेन चार बेरे एस पहले लंदन में लिصानी फसादात नहीं हुए मारा पीटर नहीं वे बेर लूट मार नहीं हुए हारलम में नहीं होता था नैन्टी जमे आप क्या करते हैं? आप कान यह बड़ी सिगनिफिकेंट है आप एक तो यह है कि इससे दो चीजे रिफलेक्ट होती है सारे के सारे इस पैस एक तो है डिसीजन मेकिंग का स्टाइल यह है कि मामले को पेंडिंग रखो जब तक वो आके आप मुझ पे हिट नहीं करता अब सवाल यह है कि यह लोग यहां से स्टाइट हुए चलते गए चलते गए और वहां पहुंच गए बैट गए गवर्मेंट ने परवा नहीं की और क्योंके गवर्मेंट का डिसीजन मेकिंग का जो स्टाइल है गवर्नस जो इनकी है वो इसी किसम की है कि जब तक मसला आपके सर पे नहीं आके पड़ता उसकी अला मिया मसले हल कर देता है लहाजा खुद कुछ करने की जरूरत नहीं है दूसरा ये है कि ये जो आर्गुमेंट दी जा रही है कि हम हाई कोड का ओर्र इंप्लिमेंट कर रहे हैं मैं आज तक इस आर्गुमेंट को नहीं समझ सका क्योंके ये अड्मिनिस्टेशन का बुन इंटियर मेंटेशन के ये उनका बुनियादी फर्ज है हकूमत का फर्ज है और फिर एक है अच्छी एड्मिनिस्टेशन वहोती है जो सीचुएशन को प्रेम्ट करें यानि वह एंटिस्पेट करें कि अगर ये लोग यहां से जा रहे हैं तो ये इस तरह होगा इसके कॉंस आप वक्त पर कोई काम करेंगे तो बहुत से कामों से बच जाएंगे लेकिन दस दिन में मुझाकरात की पेशकश नी हुई अब जाके हुई है जब दस दिन गुज़र गे शहरीयों को अजियत बरदाश्ट करते क्या महावरा आपने दिया है सर आपको देखते हुए दिया है सर आपके रूबर एक बात सुमें यह स्टिच जो है कौन लगाए है यही तो रोना है हकूमत पनामा की जखमी शुदा हस्पताल में सिर्फ इसागडार नी लेटे हुए बलके हकूमत लेटी हुई है खादमे आला उनको डर है मौडल टाउन का हुदैबिया केस का नवाज शुरीफ को रोना है सुबह मुझे क्यों निकाला गया आपने वो वीडियो देखे हैं मुझे क्या वो ऐसे है उस्ताद अमानत अली खान ऐसी आवाज नहीं निकाल सकते जैसे काइद जमूरियत नकाल रहे हैं मुझे क्यों निकाला गया इतना दर्द अमानत अली की आवाज में नहीं तो नहीं है जितना वह है तर्मीमी बिल लाते हैं इलیک्शन्स के बारे में जिसका कोई खत्मे नभूवत की क्लाउस से कोई दूर दूर का तरलुक नहीं है वहाँ पे चेंज कर देते हैं ये सारे चोर जो हैं उनके दिल में फसे हुए हैं और आप तवक्व कर रही हैं कि वो दर्जी बन जाएं जो पहले एक वो स्टिच लगा दें ताके वो नौ धागे जो हैं बाद में ना करने पड़ें ये जो दर्जी थे ये वो स्टिच इन टाइम के मतहमल नहीं थे ना कर सकते थे वो अपने साए से खौफ जिदा थे वो कैसे ले सकते थे इसी लिए जो बहां ये जो है तन्जीम जो है माँ बैठे हुए नौ दास दिन से बैठे हूं कितने ज्यादा उनकी तादाद भी नहीं है वो आए उन्होंने कबजा कर लिया ऐसे तो मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तानी फाज भी हो हिकमत अमली आप करते हैं नपोलियन भी करता था बड़े कमाडर के आम डिवाइड कर दे ऐसा दारुल खिलाफे को अरावल पिंडी को किसी ने नहीं डिवाइड किया जितना कि वो जो चंद सो वो हैं इसलिए क्योंके वो सारे जो थे जिन्होंने स्टिच लगाने थे बगाल आपके बवक्त लगाते उन सारों के दिल में जो थे वो सुए लगे हुए थे वो स्ट अरभान साब हैसन अकबाल वहां पहुँचे और वहां जो भी गड़बड हुई रात और रात खत भी लिख दिये गए सारे एक्शन होगे लेकिन यहां दस दिन से बैठे रहने के बाद अब जाके बाद चीत अबी जो बात हुई है यह सिर्फ हकूमत की नाकामी नहीं है यह रियासत की नाकामी है यह पड़े लिखे तबकात की नाकामी है यह अच्छी सोच और अप्रोच की नाकामी है हम एक नुक्लियर पावर हैं हम एक जुमादार मुलक हैं और यह रोजान आज से शुरू नहीं इस्तावबाद में एंतर क्यों उने लिया है? इस्ताव जब बात हो रही थी तो कहा गया है कि 24 गेंटे के अंदर मामला हलो जाएगा है अभी कुछ देर पहले मैंने राजा जफलाक साब से कहा कि एक टीवी चैनल ये चला रहा है कि मुजाकरात नाकाम हो गए अब हाँ हालत ये है कि राजा जफलाक साब ने कहा है कि अभी तो ऐसन अकबाल साब कोईटे से नहीं पहुंचे अभी तो मुजाकरात शुरू नहीं हुए तो खात्मे की नवीद आगी है मैं समझता हूँ कि एक मुस्किल स्ट्रेटिजी बननी चाहिए चुकि ये सिर्फ अब हुकूमत का मसला नहीं है कि कुछ सो लोग वहां पर कुछ हजार लोग वहां पर जाते है और दुनिया भर में पाकिस्तान की जगनसाही होती है जो मसला था वो हलो चुका हुए है अब वो जिस तरह के मतालबात कर रहे है तेकि आज़साब आपकी इज़से से एक फिक्रा मैं करना चाहिए डेरा इसमाईल खान जेल का हमला याद है आपको यासफ बिलकुल याद है याद है क्योंके पुलिटिकल इंटिफेरेंस नहीं है बहुत अच्छी नहीं है वाकिए अब भी अफसोसनाक होते है वो ठीक सिल्मान खनी साब कहते है माइशरे की साखत में भी खराब है कुछ करे तो सही लेकिन हारुन साब जैसे अब भी कह रहे है कि मैंने पूरी तहकी की है ये कोई एक जाहिद आमद का इशू नहीं था सिर्फ जमाद इस्लामी माला एक बंदा बाहर गया बाकी सारी किमेट्टी शामल है वज़ा भी मैंने काल आपको बता दिदी को बोल टुकात सारे बहाल हो चुके है इसको मैं बताता हूँ सर्फ एक बात समझा दे उस शिक को तबदील करने की जरूरत कैसा नहीं कल बता दिया थाना कि किन का एजेंट है जनेवा में डिकांस की बाती है अमरीका आके उसने अमरीका आके महां पर वो चेंज़ करा है अहाया साब यहां आको मेरे से जfiार जर्यादा बपता है इसकी अमरीका किस किस तरह कौन कौन से चीज़ें इसका नजहती तशंक भी जाना पर न ही चाहाँ पर आपके नजामés तशलेंगे चैज़ करने झीमीशश पाझे है कवानीन की मैं और आप नहीं करते किमेटी के अंदर गई हो सकता है अस वतुन डॉक्विंटS के में पाहर यून नहीं है पड़ना तो बड़ी बाद टाइटल नहीं खोलते हैं वो जो बनावा होता है न जब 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 ज नवाद श्रीफ जो खुद ढेके खादमे आला जो अपना काम करनी रहे उन्होंने कहा पहले जो आदमी जमवार है उसको बरतर्फ किया जाए एक मिया मुहम्मद नवाद श्रीफ वहां से बनाते है कुमिटी राजा जफर अलाग की सरब्राई में के जी आप देखे तहकी करे कल राजा जफर अलाग फर्माते हैं उनसे पुछा गया कौन है जिम्वा कहता है मैं नहीं बता सकता कौन है वो मैं उसके नहीं कर सकता मिया मुहम्मद नवाद श्रीफ ही बता सकता है उनका रिपोर्ट में सब कुस लिख दी है एक बड़ी मानी खेस बात उना है जो आप किसी और मवजू के बारे में वो पेश कर रहे हैं उस में ये खुद दिखाने की कोशिश की है पकिस लिए या तो है ना आपने दानिस्ता किये और आप एतने बड़े अतातर के और आप कहें जी इससे कोई फरक नहीं पढ़ता या तो अब ये कहें वहां पे जो है वो जो वहां खड़े हो खोरा कह रहा है मुझसे बड़ा आश्क रसूल कोई नहीं है मेरा जो इश्क रसूल है वो सबसे उंचा है वहां वो कह रहे हैं तब्दिली कर दी है मसला आपने जो था इनी मसला उसको आपने बना दिया और उसे हैंडल करने की आप में सलाहियत नहीं है और आप अखबारी बियानात की हद तक अब धंकियां दे रहे हैं याद तो स्टेंड ले ना किस तो था जिसकी परदादारी थी अब प्रेशर आया है अब आजे के दरनों से मसले हलोंगे पाद एक जुम्मदार स्टेंड के लिए उन्हों ने तो कहा ना बाद उन्हें ने गुम्दार से हमेशा हमेशा हुटी है इसको ठंदा करना चाहिए मामले को खत्म करना चाहिए एक आदमी से गल्पी हो जाती है मैं इस दफ़तर में काम करता हूं मुझसे एक बड़ी गलती हो जाती है मुझे बुलाया जाता है मैं ये कहूंगा और कहूंगा नहीं मैंने कई दफ़त कहा है कि जी मेरी गलती है बहुत बड़ी गलती है मुझे सजा देना चाहिए सजा दे एक दवर मुझे से दफ़तर ने का आपको तीन लाग रपर जर्माना अदा किया जाएगा मैंने का मैं उसी वक्त अदा करूंगा चूँकर मेरी गलती है जब आप ये एक इन्सानी आशरे में जब आप खुशदिली से अपनी गलती मनते हैं कहते हैं मुझे से गलती हो गई मुझे माफ कर दिया जाए हमेशा माफ कर दिया जाता है बहुत कम चांसों तक अच्छा ऐसे लजाम लगने के बाद तो कोई खुद भी कह सकता है जब तक इनक्वाइरी मुकमल नहीं होती मैं अपने आपको सामने लाता हूँ के इनक्वाइरी के लेकिन सल्मान साब एक बात बता है तारिक फातिमी हटा दिये गया आरजी तोर पर राना सना अला को बड़तरफ किया गया हम देख रहें मुझायद अला को किया गया और इसके बाद परवेज रशीद को वो ड्राफ्ट वहाँ हुआ होगा वहाँ पर एक कमेटी थी फिर उसकी सब कमेटी के अंदर ये बिल उन्होंने पास किया है वहाँ पर दस्कत हुए है मैं समयता हूँ कि जहां तक आपने राजा जफलक साब की बात किया देखें ये रिपोर्ट पाकिस्तान के अंदर ये जो कमेटी और कमिशन बनते हैं ना ये कभी मैंने देखा हैं कि उनकी रिपोर्ट नहीं आती और जुमादारी का तायम नहीं होता और ये सिलसला आजका नहीं है ये बहुत पराण है अगर आमने एक चीज़ बात करूं ये हकूमत ऐसी है चौदा लोग मारे जाते हैं मॉडल टाउन असी लोग गोलियों के निशाने से जख्मी होते हैं खादमे आला फरमाते हैं मुई तो पता ही नहीं था इसका मैंने तो वो टीवी जब देखा था साड़े नौ बज़े पता नहीं तब मुझे पता चला है अपरेशन रात से शुरू हो रहा है कहीं डेरा गाजी खान या वजीरस्तान में नहीं हो रहा है अपने महले में हो रहा है अजासाब मैं पूरी रात इसके वाजाग रहा है उसकी एक एक मूवमेंट मैंने अपनी आँख से देखी उसकी पूरी रात आखरी वक्त तक और मैं यह सोच रहा था यार यहां कोई एक आदमी भी ऐसे नहीं है जो वहाँ चला जाए और इसको रोक दे जितना नुकसान हो गया हो गया वजीद ना हो लेकिन बियान और्कॉर्ड का है उनका पता ही नहीं था मैं तो साड़े नौ बजे मैं पूरी बाजे किसी भी एहम मीटेंग में उनको बता गया होगा हकूंतों के हैं हकूंतें टैकल करती है एड्मिस्टेशन की स्टेटिजी होती है फिर बात कोट पे आगी है कि कोट ने ओर्डर जारी कि है वही तो इतरास की बाज़ा है जब कोट के जरीए आते हैं तो फिर उस पर अमल द्रामत जी शुरू होता है ये तो नालाइकी है ये हकूंत की नालाइकी है पानमा केस से उसके शुरू होने से लेके आज तक कोई एक भी सच की गल्पी हकूंत और इनके ओदेदरान से हुई है अगर इस डेट साला दो साला में सच नहीं बोल सके तो इस मस्यास आप कैसे तो वक्तों रखते हैं कि अपानमा को भी डिसकुस कर लेंगे लेकिन हज़ी का नाम दे देना, इस तरह से तो मामले को दबाया ही जासे है ना ना? लो que मarina का से अभी will power نہیں कि को एक्शन ले सकें कि उनको पता नहीं कि उनके पावर है के नहीं है किसी और के पावर थी जाबता पे इनूने क्या कर लिया देखिए उस वक्त पी यही हाद आद्म ने डिनर दे रखा था बरतानिया के बादशाह का भाई आया हुआ था मलका नहीं थी उस वक्त महाज आद्म बिजी हैं आप कुछ टाइम दे दे उन्हों टाइम दे दिया काई आद्म गया उनके पास लेकत लिखाँ है उन्होंने कहा अलंग के बड़े लेकत लिखाँ थे इन सब लोगों से बहुत बहुत बेटर लीडर से और रूम यह रजार अरबानी के वालत ने जो उनक अन्होंने तीन आदमी बेजे उन्होंने का क्या मतालबात अन्हों लिखने के बाद यह हो जाएगा इसमें वक्त लगेगा इसमें मैं फलान से बात करूंगा फिर दो तीन फिक्रे कहे कि आप समझते हैं मुझे कोई तकलीफ नहीं है जिस हजिएत से आप गुजर रहे हैं इन्या मुलक है लोग मुसीबत में हैं मुझे इसका एसास है इन्शालला सारे मौसल्य वक्त के साथ खालो ये है तरीका आप लिए लिगलिशे पिशी को कहते हैं ये सवाल जाहर है, ये discussion तो चलती रहेगी लेकिन बात हम वजर खजाना इसागडार के बात करेंगे, मसलों का हल लेंगे think tank से, लेकिन इसागडार के इस्थफ़के बारे में बात कि उन्हें इस्थफ़ा दिया, नहीं दिया, आखर है क्या बात, ब्रेक के बात हवाओं में ये खबरे हैं कि वजिर खजाना इसहाग डार ने इस्तिफ़ा दे दिया है और खबरें ये भी हैं कि उनसे उहदा वापस ले लिया गया है उन्होंने खुद इस्तिफ़ा नहीं दिया हमज़ा शहबास केते हैं कि उनका अपना मुलक है वो क्यों नहीं आएंगे पाकिस्तान वापस लेकिन हमने जाना है कि हिकमत क्या है एन फवाहों के पीछे या सब ये फवाहों का जो बाजार गर्म किया जा रहा है इसके पीछे क्या हिकमत एमली है बेशर्मी का लफस इस्तिवाल करना मेरे खर मुनासिब नहीं है तो और वो नहीं करना चाहिए पर यहां तो सब इंतहाएं जो है वो पार हो चुके हैं पताने बिस तरे वो अलालत पे पड़े हुए है परेशान है बिस तरे अलालत पे अब पड़े हैं बहुत देर पहले बहुत उस से अर्सा पहले हम यहां पे कितनी बार जिकर कर चुके हैं कि उनका चेरा मुबारिक का निजारा तो लिया जाएं क्या परिशानी उन्दर की तमाम परिशानिया जो है आया थी चेरास वो चेरे पे आयूई थी एक दफ़ा उनकी नैब के कोर्ट में वो पेशी थी तो उन्हें इस तरीके से वो ला रहे थे हलाएं कि गिरिफ़तार नहीं थे वो सहरा दे रहे थे लोगों पता चल रहा था जैसे कोई थाने के सबसे बड़े मुश्तबा जो है उनको तफ़तीश के लिए लाए जा रहा है और वो बेबस खड़े थे आप किसी और मुलक में ऐसे आपको मनाजर और नजारे देखने आएं तो आप वो कहते हैं यार इसको जरा को मतलब इनको रहमी किया जाए और इनको आप खटाएंगे है सिर्फ ये पता है कि तो फिड़ा जो पत्तुर बनदा ही तज्विजज हैं ते साथ ये भी कहते हैं कि बिलकल नहीं बनाएंगे उसको वो तो एक सिंपल प्रफेशनल है, खांदान से तो उसका के तालब नहीं, और किश्मेरी भी वो नहीं है, वो जो लफ्स मैंने का कि इस्तमाल नहीं करना चाहिए, उसकी तो इन्हों ने तमाम हदें, इस हकूमत ने, हकूमत की क्यादत ने, इनके जो हैं सरब्राहों ने, पता फैमिली के अकाउंट्स खुलवाए, फिर शबाज शरीफ साथ के कहने पर मैंने ऐसे मुन्तकिल किये, फिर वो हुदैबिया के एसेट्स बन गे, फिर वहां से लोन्स लिये गे, मतलब ऐसी ये कहानी है, आज भी मैं वो सुन रहा था, हमज़ा शबाज अपने यहां की घलक मात आएंगे, तो देखेंगे कि ये सेल में नाम डालना है के नहीं, अगर ऐसे लजमात पर वुज़ारा का नाम डालने लग जा तो पूरी काबीना आजएगी इसमें, मुसाद्ध मिलक साथ की जब मैं को तक्रिक गुफ्तकू सुनता हो ना, तो मेरी हसी चुट जाती है, क कोई शख्स इस नफासे से भी इंटरिप्रटेशन कर सकता है, इस आदमी को वकालत करनी चाहिए थे सुप्रेम कोट में, दुनिया का बत्ते है, हमारे एक दोस्त के बारे में शौयब नजीज ने कहा था, कि मुकदमा जितना ज्यादा जूटा हो, वो उतना याला तरीके से ये पेश करता है, जितना नाकस, बात ये है, कि ये फैसला करना वजीर आदम का काम ही नहीं है, ये जिस सदरे का काम था, उसने फैसला कर दिया, ये नैप का काम है, और वजारत दाखला के ये काम है, कि उसे कबूल करें, जैसे ये दफ्तर है ना, मैं बार बार समझाता हू इसमें एक सिस्टम है ना हम जानते हैं फला आदमे के पस ये अख्तियार है निउस एडिटर फैसला करेगा ये खबरतीन कार में लगेगी उसमेड़िटर को कोई अमल दखल नहीं है नमालकान को कोई अमल दखला है असन और हुसाइन का नाम भी इस सेल में डालने की तैयारियां मुकमल हो चुकी हैं लेकिन मैंने सवाल यही करना था कि अब शायद खाकान अबासी दुबारा जैसे लंदन से लेकर आये थे इस हाकडार को एक बर फिर जाना पड़ेगा उन्हें लाने के लिए? देखें अबी जो बात हुई है चुके बड़ी संजीदगी से इस पर बात करने की जरूरत है कि पाकिस्तान की बिमार मुष्यत किसी बिमार वजीर खजाना की मुतमल नहीं हो सकती तो सलसल हम इस प्रोग्राम में भी यह बात कह रहे हैं और यह बात खुद हकुमती हलकों में और मैं आपको जुमतदारी से कह रहा हूँ कि इनके अराकी ने असंबली भी इसी पर डिसकस कर रहे हैं और मैंने आपको पहले दिन कहा था कि यह फैसला प्राइमिस्टर ने नहीं करना यह फैसला इसका सिगनल जो है नवाज शीव साहब ने देना है और मैं समयता हूँ कि जो सورते हल बنتी जा रही है कि आप बेर उनुनी सरमया कारों को पाकिस्तान के हवले से क्या कहेंगे आज पाकिस्तान की अच्छी तस्वी बायद जाने की ज़रूरत है और पिछले तीन-चार मा के अंदर जो सूरते हल बन गए है पाकिस्तान की कि आप पहले इंडिकेटर्स देख लें और आजके देख लें और अगर अगर अब भी यही वजीर खजाना पर जिद और हटदर्मी का शुच्छा करे देना है रस्ते में को ने सिल्मान साब लेकिए मैंने तो आपको कल भी बता दिया था वजीर थे और हैं और मैं समयता हूँ कि पाकिस्तान को अगर आगे की तरफ लेके जाना है पाकिस्तान की मुईशित को संबाला देना है गवर्निस की बात करनी है तो फिर इतने सारे चार्जिस के बाद उन्हें अज़ खुद पीछे आठ जाना चाहिए कोई अखलाकी पोजिशन भी होती है मैं एक बज़ा आपको बता दूँ उसका इस वाकिया से कोई तरल लग नहीं साग्डार से मेरे एक दोस्त है मैंने उनसे कहा मुझे से अमर में चार साल बड़े थे अयास साब की दोस्त है मैंने उनसे कहा यार हम गंजे हो गए हमारे बाल सफायद हो गए तुम हमसे चार साल बड़े हो तुमारे बाल स्या है तुम बिलकुल हटे कटे हो उसकी वज़ा क्या है उसने कहा जो कुछ आप समझते हैं वो कोई भी ऐसी वज़ा नहीं उसकी आपने का था नोटिफिकेशन के बगार ऐसा नहीं हो सकता कि वजिराजम के पास कलमदान हो और जो मुशिरान है वो उनकी मदद कर रहे हो अब उनके पास है तो बाकाइदा क्यों नहीं प्रेश रिलीज जाए कि रहता है देखे बात यह है कि इसागडार साहब के जो स्तीफे का मामला है उसकी उसका जो मसला है उसका बिलकुल वही मसला है जो धरने का है वजा यह है कि इंडिसाइसिवनेस है अच्छा और मामलात को तहनी करना कहना कुछ करना कुछ कोई बंदा गौर्मिंट का एक बंदा एक बयान जारी कर देगा वो जो मिनिस्टर आफ स्टेट फ आपके पास सारे इफ्तियाराइट वो फैसला करें हाँ या ना में अगर उनको रखना है तो ठीकर रखें और फेस करें रियालिटी को और अगर नहीं रखना है तो वैसे उनकी बदकिस्थम्ती पहरान हूं कि उस शेक्स ने अच्छे काम भी किये हूं रखना इनको अच्छे काम भी के लिए याँ याँ किस्मत की बात पहां अगर उनको प्रम रेखिए और वो खड़ नहीं लेंुट तो या आपके जितनी बदो अइसमें पदिन के विजिर आधिर्यासम कैच चुके हैं, इसे मैं कोड डाव हो यहूरbed है, जीजिजिन मेकिंग का हमारा स्टायल ये चीज लड़कती रहे, चलती रहे, किसी वख दिसार, लटकाते रहे, लटकाते रहे, जहां तक लटकाया जासे ताया सब, हमने देखा, चार साल तक वजीर सmount प्रज़ा नहीं था हमारा कोई और वजीर आजम नमाज शरीफ ही उसको देखते थे अब हम एक बर फिर देख रहे हैं कि वजीर आजम शाहिद खाका नबासी घर इलानिया तोर पर वजीर खजाना है और उनके सेकेटरी है जो मुशीरान है उनके और जो कमालात और जो कमाल ज जोहर बतौर वजीर खारजा जुनाब वजीर आजम ने दिखाए वो आपको मनजर नमा याद है जब अबामा के सामने बैठे थे जी अबामा चार इलफाज कह रहे थे और वजीर आजम और वजीर खारजा क्योंकि दोनों कलमदान उनके पास थे वो नोटस को देखी जा र कीमा आपके लिए इनतजार कर रहा है कराची में हो खुदा कर मतलब है कि यह कौन से मिसिस उबामा को पाकिस्तान के दोरे की दावड़े मिसिस उबामा को वो वो करके बाद सुनें यह कहते हैं कुद्रत का हाथ कुद्रत ने इनको मौलत और इजाज़त दी और इनोंने इस बदकिस्मत मलक पे 35 साल मुख्टरिफ शकलों में अब हकूमत और हुक्मरानी की यह यह देखे इसे कहते हैं हालात यह किस्मत का जबर जमूरियत की नफी कर रहे हैं अब यह बात कहुते हैं आप तो खुद पारलिमानी और जमूरियसियासत का सा रहे हैं जी बिलकुल वो वो जनरल हमीद गुल साब ने तश्कील दी थी और वहां वो जमूरियत से फिर आई जी आई बनी थी ये सारी बिलकुल ये पाकिस्तानी मरका जमूरियत है वहां से वो करके दो जमूरियत पूले पोड़े जा रहे हैं कुछ ना कुछ बात हो रही है इस बावत भी बात को तिंग डेंग का साथ देने का शुक्रिया साबक वजिर आजम नमाज शरीफ का लैबिट अबाद में मौजूद होंगे अवामी इज्टेमा से खिताब करेंगे और अब जाना ये है कि वो क्या पॉलिसी इक्तियार करते हैं लेकिन आप अपनी राए का इजहार कीजी आवा मुझे क्यों निकाला फिर क्या करेंगे वक्ती गुरेस करेंगे तसादम से महातराई से तसादम ही करेंगे लेकर मौताद पैराय में करना के कोशिश करेंगे उनकी हालत एक बहुत मजबूर पहलवान की है जो कुष्टी लड़ना चाहता है उसके साथी जा कहते हैं का फला फसाद पहलाने के हक में नहीं है उनके जी जो यह चाहता है उसकी एक मिशाल में आपको देता हूँ इमरान खान का जलसे था दूसरा बड़ा तारीखी जलसे एक तो 30 अक्तूबर 211 को हुआ था एक उसके बाद हुआ था अगले साल तो उसने का कोई मैंने का मैंने का मैंने भर मुझनी ठीक ने आएगी अच्छा लिगे पैसे साब अब आप उन्होंने कानूनी अदालत तो इस तरह राम नहीं कर सके है अवामी अदालत को मनाना असान होगा उनके लिए लिए बोबिलाइजेशन तो वो अपने हक में करेंगे और जाहर है वो ये तो नहीं कह सकते ना कि जो मकदमे चल रहे हैं या जो प्रूसीडिंग्स हो रही हैं वो सही है उनको तो उन्होंने चैलिंज करना है क्योंकि अपना पॉइंट वी प्रेजेंट करें और वो जो एक लाइंग भी ना क्रॉस करें लेकिन नवाज शरीफ सहाब जब मजमा देखेंगे ना तो फ काम नहीं होगी लेकिन ये के-पी-के से आगास क्या सियासी केस पेश करना है और जिससे नवाज शरीफ की सियासत को मैं जानता हूं कि वो कम्प्रोमाइस करते नहीं है अगरबने करेंगे कि अपनी हैंगे हैंगे वो अपनी क्रेश केस करेंगे अपना सियासी केस कर बिजिक करेंगे और म집धे क्या Set को व। अपनी करेंगे हत पयर मार रहे हैं देखना ये है कि जो कुछ इनके साथ हो रहा है जिस शिकनजे में पड़े का paarड़ में उए खुशी हुई कि आपने यह तो कहा कि हात पौँ मार रहे हैं इसका बना हात पौँ तो चल रहे हैं लेकिन इनकी इंतखाबी महें की क्यादत कौन करेगा जिस किसम के केसिस हैं ना नवास शरीफ कर सकेंगे ना खदमे आला कर सकेंगे वो खुद सबसे बड़े लीडर है अपन आया हुए है आप देखें जो आज ये मैदान में निकले हैं मरियम और यहां पे हम्जा जो हैं यहां पे निकले हैं यह हम्जा बगरा बताएंगे कि आप पार्टी को हम लीड करेंगे वो चैप्टर नून लीका खतम होगा यहां साब बात तो सुनें माजरा ही होती है आप सुप्रीम कोड़ पे हमला करें ये कर सकते हैं आप कह रहे हैं इन्होंने वसा से करनी है किस से करनी है जोडिश्री से करनी है फौज से करनी है ने कि हमेशा भूल जाते हैं कि ये दुम दबा के जद्दा भाग गए थे अच्छा और लेकिन अब की बार वो अदालतों का सामना कर रहे हैं और कहा था हमने कोई मौाइदा नहीं किया अच्छा ये आपके कॉला में भी दर जाया अच्छा भी अवाम की राय शामिल कर लेदे हैं कि मुस्लिम लियून की अवामी राबता मुहिम का आगाज इदारों से टकराओ की पॉलिसी 61 पीसद का ये मानना है कि जी हाँ इदारों से महाजाराई टकराओ की पॉलिसी ही इक्तियार करेंगे इलेक्शन की तैयारी 49 पीसद ऐसा समझते हैं आपने अपनी राय का इजहर कि आपकर शुक्रिया प्रोगाम देखा फीदबैक कर रहेगा इंतजार अगले प्रोगाम तेक लिया लाने के बार का बार